नमस्ते दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel RatnaKamal Gems में स्वागत है। मेरा नाम है योगेंद्र सोनी। मैंने इंटरनेशनल जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट से रत्नों में डिप्लोमा किया हुआ है। आज मैं मूंगा रत्न यानी Red Coral के बारे में बात कर रहा हूँ। अपन इस वीडियो में बात करेंगे कि ये कहाँ से आता है, क्यों पहना जाता है और सबसे ज़रूरी असली और नकली में पहचान कैसे करें, क्योंकि इसमें जो ये मूंगा रत्न है इसमें काफ़ी नकली स्टोन चलते हैं, इसलिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आप लोग असली और नकली में अंतर कैसे करेंगे। तो चलिए आपका बिना कोई टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं। मूंगा रत्न क्या है? मूंगा जो रत्न है इसे इंग्लिश में coral बोला जाता है। ये एक जीव द्वारा बनाया हुआ रत्न रहता है, ये कोई पत्थर नहीं रहता। इसके तीन कलर आते हैं, सफ़ेद, नारंगी और लाल, यानी वाइट, ऑरेंज और रेड। इसकी जो मेन माइंस हैं वो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली है इटली की, Italian moonga आता है। एक सबसे रेयर और सबसे फेमस है जापानी, जो काफ़ी रेयर होता है, काफ़ी महंगा आता है। अपने इंडिया का भी यूज़ होता है पर उसका कलर हल्का होता है, इसलिए उसको एस्ट्रोलॉजी में कम ही इस्तेमाल करते हैं। मूंगा रत्न की खदानें और उनकी कीमत। सबसे पहले हम बात करेंगे मूंगे की प्राइस डिसाइड कैसे होती है। सबसे जो पतला मूंगा होता है, सबसे पतला वाला जो आता है वो सबसे सस्ता आता है, और वो जितना चौड़ा होता जाएगा उसका प्राइस उतना बढ़ता जाएगा, क्योंकि जितना चौड़ा मूंगा होगा वो कम मिलता है, इसलिए उसका प्राइस ज़्यादा होता है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं जो सबसे पतला मूंगा आता है, Italian moonga आता है। इसकी जो प्राइस होती है ये आपको डेढ़ सौ रुपये रत्ती से साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये रत्ती मिल जाएगा। अगला जो स्टोन है ये तिकोना मूंगा है, ये भी इटालियन स्टोन है, ये आपको छः सौ से सात सौ रुपये रत्ती मिल जाएगा। फिर अगला जो स्टोन है ये भी Italian moonga है, ये ओवल शेप का आता है, आप देख सकते हैं ये। इसकी जो प्राइस है साढ़े छः सौ से साढ़े सात सौ, आठ सौ रुपये रत्ती मिल जाती है। उसके बाद चपटे वाले मूंगे शुरू होते हैं, जो एकदम चपटे होते हैं और बहुत चौड़े होते हैं ये। इनकी जो प्राइस है आपको हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये रत्ती तक मिलेगी। फिर ये जो स्टोन है ये जापानीज़ मूंगा है, इसकी जो प्राइस है ढाई हज़ार रुपये रत्ती है। ये रेयर काफ़ी होता है, इसलिए इसकी प्राइस ज़्यादा होती है, काफ़ी कम मिलता है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी होती है। उसके बाद आता है देसी मूंगा, मतलब इंडियन मूंगा। ये कलर में हल्का होता है। इसकी जो प्राइस, स्टार्टिंग प्राइस होती है ये सात सौ, साढ़े छः सौ, सात सौ रुपये रत्ती स्टार्टिंग होती है, हज़ार पंद्रह सौ रुपये रत्ती तक में आ जाता है। असली और नकली मूंगा रत्न की पहचान। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि इसमें नकली कौन-कौन से स्टोन आते हैं, उसके बाद हम पहचान कर पाएंगे। इसमें जो भी नकली स्टोन आते हैं या तो प्लास्टिक का होगा या चीनी का होगा। चीनी का सबसे ज़्यादा चलता है। ये जो स्टोन है टोटल चीनी का है।
अब हम देखेंगे असली और नकली की पहचान कैसे होगी। जब हम एक नकली मूंगा और एक असली मूंगा देखते हैं, इसको आप बहुत ध्यान से देखेंगे, आई ग्लास लगा के देखेंगे या नॉर्मल आंखों से भी देखेंगे तो आपको इस पर अपनी जैसे हस्तरेखाएं होती हैं, हाथ की रेखाएं होती हैं, वैसी लाइंस दिखेंगी और नकली मूंगे में आपको नहीं दिखेंगी। नकली मूंगा एकदम साफ होगा, उस पर कोई निशान नहीं होगा। वहीं जब आप एक असली मूंगा देखते हैं तो आपको ऐसा दिखेगा जैसे ये लकड़ी हो, कहीं पे काला निशान हो सकता है, लाइनें हर जगह होंगी। जो मैंने हाथ की रेखाओं वाली लाइन बताई वो हर जगह होंगी। तो वो मूंगे में कोई सा भी मूंगा हो वो सब में आएंगी। ये जो लाइंस दिख रही हैं, ये अगर असली मूंगा हो तो उसमें आएंगी ही आएंगी। अब हम देखते हैं जो नकली मूंगा है वो पास से कैसा दिखता है। एकदम क्लीन, इसमें कुछ भी गंदगी नहीं होगी, एकदम साफ दिखेगा। एक जो नकली मूंगा आता है, इसकी जब आप ये वाली साइड देखेंगे, इसमें आपको इस टाइप की ये गोल गोल जलेबी जैसी बनी दिखेगी। मूंगा रत्न की सर्टिफिकेट की जांच कैसे करें? ये जो आपके सामने सर्टिफिकेट है, इसमें इसका शेप लिखा हुआ है, वज़न लिखा हुआ है, डायमेंशन लिखा हुआ है, लिखा है नेचुरल Red Coral. कमेंट्स में कुछ नहीं लिखा हुआ। मूंगे में ट्रीटमेंट बहुत कम ही आते हैं, या असली आता है या नकली आता है। मूंगा रत्न क्यों पहना जाता है? मूंगा मंगल ग्रह का रत्न है। इसे मंगल ग्रह को और पावर देने के लिए पहना जाता है। अगर आपकी कुंडली में मंगल ग्रह अच्छे बैठे हुए हैं, अच्छे स्थान पर बैठे हुए हैं, तो मूंगा पहना जाता है। इसको जो धारण करने की विधि है, ये रिंग फिंगर यानी अनामिका उंगली में पहना जाता है। और आप इसको गंगा जल, कच्चे दूध, शहद, दही में धोकर और फिर जैसे अपन मंदिर में पूजा करते हैं उस हिसाब से पूजा करके मंगलवार को सुबह के टाइम पे, मतलब सूर्योदय के टाइम पे इसको पहन सकते हैं। असली मूंगा घर बैठे कैसे प्राप्त करें? आप एक नेचुरल ओरिजिनल मूंगा ऑथेंटिक सर्टिफिकेट के साथ, जीएसटी बिल के साथ घर पे बैठे ऑर्डर कर सकते हैं। वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी इसके अलावा आपके मन में कोई भी सवाल हो, कोई डाउट हो, कौन सा रत्न पहनना है, उसके लिए आप हमें अपनी कुंडली भेज सकते हैं। व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलिए अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगली वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।